हेलो दोस्तों, मैं दीपेंद्र सिंह आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Radhey Study Hub में स्वागत करता हूं। हम लोगों ने time and work R S Aggarwal की एक्सरसाइज हम लोगों ने पढ़ ली थी। आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं pipe and Tanki. देखते हैं pipe और टंकी का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या दे रहा है। पहला क्वेश्चन दे रहा है, एग्जाम्पल से पढ़ते हैं तो एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट है, दो नल ए तथा बी किसी टंकी को बारह और पंद्रह घंटे में भरते हैं। दो नल हैं ए और बी जो एक टंकी को बारह और पंद्रह घंटे में भरते हैं। कह रहा है कि यदि दोनों नल एक साथ खोल दिए जाए तो टंकी कितनी देर में भर जाएगी। बिल्कुल वैसे ही करना है जैसे टाइम एंड वर्क को करते थे। एलसीएम लेंगे आएगा साठ, बारह पंचे साठ, पंद्रह चौको साठ, एलसी जोड़ेंगे इनको नौ आएगा। उसमें ईंटें मानते थे, इसमें क्या करेंगे लीटर मानेंगे। तो साठ लीटर है, एक घंटे में दोनों मिलके भरते हैं नौ लीटर। काटेंगे तीन से काटेंगे बीस बार जाएगा, ये जाएगा तीन बार। तीन से काटेंगे तिछा का अठारह, छः सही दो बटे तीन घंटे का समय लगेगा और पूरी की पूरी टंकी भर जाएगी। अगर इसको निकालना है आपको किसमें, मिनट में, तो ये छः घंटे हो गए। दो बटे तीन को मिनट में बदल देंगे तो साठ का गुणा कर देंगे, इतने मिनट हो जाएगा। तीन से काटेंगे बीस बार जाएगा, बीस दूनी चालीस, तो छः घंटे चालीस मिनट, ये हमारा आ गया समय। तो एग्जाम्पल नंबर पहला हो गया। एग्जाम्पल नंबर दूसरे की ओर बढ़ते हैं। सेकंड नंबर एग्जाम्पल, दूसरे एग्जाम्पल की ओर बढ़ते हैं। देखते हैं दूसरा एग्जाम्पल क्या दिया गया है। कह रहा है एक नल एक टंकी को सोलह घंटे में भरता है। एक नल एक टंकी को सोलह घंटे में भरता है, जबकि कह रहा है टंकी में छेद होने के कारण टंकी चौबीस घंटे में भरी जाती है। टंकी में छेद था, मतलब ये पानी निकाल रहा था, तो दोनों जब खुले थे तो ये चौ-, टंकी जो थी वो चौबीस घंटे में भरी, भरी गई। कह रहा है यदि टंकी को पूरी भरी हो तो छेद से कितना पानी निकलेगा। एलसीएम लेंगे कितना आएगा अड़तालीस, सोलह तिया अड़तालीस, चौबीस दूनी अड़तालीस। इसका मतलब ये हुआ ये तीन भरता है, लेकिन ये क्या करता है जब दोनों चालू कर दिए जाते हैं तो केवल दो भर पाता है। ये तो आपका तीन भर रहा था, लेकिन इसने खाली कर दिया तो केवल कितना भरा, दो, मतलब ये कितना खाली कर रहा है, एक खाली कर रहा है। अड़तालीस दे रहा है, टोटल अड़तालीस लीटर है, ये एक घंटे में एक लीटर खाली करता है तो अड़तालीस लीटर अड़तालीस घंटे में खाली कर देगा और यही हमारा आंसर आ जाएगा अड़तालीस घंटे, फोर्टी एट आवर। उम्मीद करते हैं क्वेश्चन नंबर दूसरा भी आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तीसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या दे रहा है। थर्ड नंबर क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन जो है वो हमें दिया गया है, एग्जाम्पल नंबर तीसरा। कह रहा है दो नल एक टंकी को छत्तीस और पैंतालीस मिनट में भरते हैं। नल ए है, नल बी है, ये भरता है छत्तीस मिनट में और ये भरता है पैंतालीस मिनट में। कह रहा है टंक पेंदी लगी होने सी एक लगी है, भरी टंकी को तीस मिनट में खाली कर देता है, ये खाली करता है और जो इसको तीस मिनट में खाली कर देता है। इसके बाद कह रहा है ए तथा बी दोनों एक साथ खोले जाने पर सात मिनट बाद सी को खोल दिया जाता है। इनका एलसीएम लेंगे वन एट्टी आएगा, इससे डिवाइड करेंगे पाँच बार, इससे चार बार, इससे डिवाइड करेंगे छः बार। ये खाली कर रहा था। ए और बी को खोल दिया गया, सात मिनट तक खुला रखा गया पहले अकेले सात मिनट तक, तो एक मिनट में भरते हैं कितना, पाँच चार नौ, सात मिनट में कितना भर देंगे, नौ सत तिरसठ, तिरसठ एक सौ अस्सी लीटर था, तिरसठ लीटर भर गया, बचा कितना एक सौ अस्सी में तिरसठ हटा दिए, तिरसठ भर गया, ये बचेगा सात, यहाँ जाएंगे सत्रह, सत्रह में जाएगा बचेगा ग्यारह, एक सौ सत्रह लीटर। इसके बाद कंडीशन क्या आई, इसके बाद कह रहा है ज्ञात कीजिए कि टंकी में भरने सात मिनट बाद सी भी खोल दिया गया, अब टंकी कितनी देर में भरेगी भरेगी। तो पाँच चार नौ थे, नौ तो ये भर रहा था एक मिनट में, लेकिन छः खाली हो रहे थे, मतलब केवल और केवल कितना भर पा रहा था, तीन लीटर। तो तीन लीटर भर पा रहा था, आपको भरना है एक सौ सत्रह लीटर, तीन से डिवाइड करेंगे, तीन त्रिक नौ, तीन नवा सत्ताईस, मतलब उनतालीस मिनट का समय और लगेगा और आपकी टंकी पूरी की पूरी भर जाएगी। तो टोटल अगर समय पूछेगा तो टोटल समय कितना था, सात मिनट ये लगा था, उनतालीस ये, तो उनतालीस और सात कितना हो जाएगा, छियालीस मिनट। यही आपसे पूछ रहा है टंकी भरने में कुल कितना समय लगा, तो छियालीस मिनट का समय लगा। इसके बाद लास्ट एग्जाम्पल जो है चार नंबर, उसको देखते हैं, फिर एक्सरसाइज की ओर बढ़ते हैं। फोर्थ एग्जाम्पल, चौथा एग्जाम्पल कह रहा है दो नल ए तथा बी किसी टंकी को क्रमशः पंद्रह और बारह मिनट में भरते हैं। ए भरता है पंद्रह मिनट में, बी भरता है बारह मिनट में। इसके बाद कंडीशन क्या हुई, कह रहा है तथा तीसरा नल सी Tanki को छः मिनट में खाली कर देता है। सी जो है इसको छः मिनट में, माइनस का मतलब यही हो जाता है, इसको खाली कर रहा है, छः मिनट में खाली कर सकता है। अब इसका लेंगे एलसीएम, एलसीएम लेंगे आएगा साठ, पंद्रह चौको साठ, बारह पंचे साठ, छः से डिवाइड करेंगे दस बार जाएगा। कह आपसे ये रहा है कि पहले ए तथा बी को पाँच मिनट तक खुले रखते हैं रखते हैं, इसके बाद सी को भी खोल दिया जाता है, Tanki कितनी देर में खाली हो जाएगी। ए और बी को पाँच मिनट तक खाली रखा गया, तो ए और बी को पाँच मिनट तक चालू रखेंगे तो पाँच चार नौ, नौ ये भर रहे थे एक मिनट में, तो नौ पाँच मिनट में कितना भर देंगे, नौ पना पैंतालीस, पैंतालीस भर दिया। इसके बाद इन तीनों को चालू कर दिया गया। जब इन तीनों को चालू कर देंगे तो ये तो पाँच चार नौ भरेंगे, लेकिन ये दस खाली कर देगा, मतलब ये तो नौ का नौ खाली करेगा, एक और खाली कर देगा। एक मिनट में एक खाली कर रहा है तो पैंतालीस खाली करना है, कितने मिनट लगेगा, पैंतालीस मिनट का समय लगेगा। और ये Tanki जितनी भरी थी वो पूरी की पूरी क्या होगी, खाली हो जाएगी। इस प्रकार ये आपके एग्जाम्पल कंप्लीट हो गए।